Hello friends, welcome you all on your own YouTube channel Learnup Environment. तो दोस्तों आज हम नवंबर 2021 में पूछे गए एक और न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों यह न्यूमेरिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार एनटीए में पूछा जाता आ रहा है, तो इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें। तो दोस्तों वीडियो को देखने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। देख लेते हैं question. At S T P one P P B S O two is equivalent to first seven point three one microgram per metre cube, three point one six microgram per metre cube, four point five two and two point eight six microgram per metre cube. हमें चार ऑप्शन दिए हैं, तो देख लेते हैं इसका सॉल्यूशन। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको याद रखनी है, जो रूल याद रखना है कि अगर आपको एनटीपी और STP क्वेश्चन में आपको ध्यान देना है कि आपको एनटीपी में पूछा है या एट STP में पूछा है। अगर हमारा एनटीपी में पूछा होगा तो जो हमारा डेनोमीटर में जो हमारा वॉल्यूम, जो हमारा वॉल्यूम है गैस का, वो twenty four point four four five आप कंसिडर करेंगे। अगर STP दिया है तो 22.45 आप वॉल्यूम कस्टमर हमारे डिनोमिनेटर में कंसिडर करेंगे। तो दोस्तों देख लेते हैं फॉर्मूला। कंसंट्रेशन हमारा यूनिट आपको याद रखना है microgram per metre cube. Microgram per metre cube से हम ppb यानी कि ppb को हम कन्वर्ट करते हैं माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब। तो इसके लिए हम जो ये फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं इसका आप यूनिट वाइज ध्यान से देखें। तो माइक्रोग्राम पर मीटर क्यूब हमारा कंसंट्रेशन हमें फाइंड आउट करनी है जब हम ppb में गिवन होगा क्वेश्चन में। तो हमने फॉर्मूला देख लिया, concentration PP multiply by molecular weight. M W हमारा क्या है, मॉलिक्यूलर वेट है जिस भी चीज़ का। जैसे हम सॉक्स का निकालें तो सॉक्स का मॉलिक्यूलर वेट होगा, जैसे हम ओजोन का निकालेंगे तो ओजोन का होगा, सी ओ टू का निकालेंगे, सी ओ का निकालेंगे, तो वैसे ही हम उन गैस का मॉलिक्यूलर वेट यहाँ पे फॉर्मूले में पुट करेंगे। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है एस ओ टू का, तो एस ओ टू का मॉलिक्यूलर वेट हम सब फाइंड आउट कर लेंगे। एस का आपको मॉलिक्यूलर मास पता होगा थर्टी टू होता है, ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है और ऑक्सीजन गैस का थर्टी टू होता है। तो हमारा टोटल क्या हो गया सिक्सटी फोर। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो concentration is equal to one molecular weight हमारा सिक्सटी फोर है divide by twenty two point four five. Twenty two point four five क्यों लिया है हमने, क्योंकि क्वेश्चन में हमें STP पूछा है। आपका दोस्तों यही चीज़ ध्यान देनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है यही ध्यान देनी। अगर क्वेश्चन में कभी कभी क्या होता है कि हमारे बहुत ही क्लोज के ऑप्शन होते हैं, अगर आप twenty four point four five put करके हमारा आंसर निकालेंगे तो वो भी ऑप्शन में दिया होगा, तो आपका गलत होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो आप क्या है पर्टिकुलर वॉल्यूम पर्टिकुलर चीज़ याद करें कि STP में twenty two point four five है, एनटीपी में twenty four point four five है। तो आप वैल्यूज़ को पुट करेंगे तो आप जो फाइंड आउट करेंगे वैल्यू टू पॉइंट एट फाइव, जो हमारा हमारा ऑप्शन फोर टू पॉइंट एट सिक्स हमारा करेक्ट ऑप्शन है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए और हैप्पी मदर्स डे आप सभी को। धन्यवाद।